हेलो, नमस्ते और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है कंपटीशन Community के यूट्यूब चैनल पर। और मैं हूं सौरभ। FTR-3.0 की जो सीरीज चल रही है उसमें आज गणितीय योग्यता का चौथा दिन है और चौथा पार्ट के वीडियो में हम जो टॉपिक्स देखने वाले हैं वो यहाँ पर आपके सामने हैं। सारणी, पाई चार्ट, दंड आरेख, रेखा चित्र और आंकड़े पर्याप्तता। ये जो पांचों विषय हैं ये काफी इंपॉर्टेंट है और इनका वेटेज बहुत ज्यादा है। अगर इसमें से कोई भी सवाल आता है तो डायरेक्ट के डायरेक्ट आपके पांच क्वेश्चन इसमें से आते हैं। तो अगर हम इन विषयों की बात करें तो देखिए, सवाल तो आपके आते हैं प्रतिशत से, औसत से और अनुपात से, लेकिन उनको सवाल को जो रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है वो ये इन तरीकों में आपको सवाल दिए जाते हैं। तो आइए पहले प्रतिशत का जो फॉर्मूला है और औसत का जो फॉर्मूला है वो हमें उसमें क्या-क्या जानना है वो पहले देख लेते हैं, उसके बाद फिर इनके सवालों को भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कॉपी पेन उठाइए और मेरे साथ शुरू से आखिरी तक बने रहिए, आप बहुत कुछ नया सीखेंगे। तो सबसे पहली बात जो हमें पता होनी चाहिए, प्रतिशत वृद्धि और प्रतिशत कमी का जो फॉर्मूला होता है। देखिए, अगर हम अंतिम मूल्य और प्रारंभिक मूल्य की बात करते हैं तो प्रतिशत वृद्धि में अंतिम मूल्य माइनस प्रारंभिक मूल्य बटे प्रारंभिक मूल्य मूल्य गुणे 100 करोगे तो प्रतिशत वृद्धि निकल जाएगी। और अगर प्रतिशत कमी निकालनी है तो ये होती है भाई प्रारंभिक मूल्य माइनस अंतिम मूल्य बटे प्रारंभिक मूल्य गुना 100। ऐसा इसलिए हो रहा है, देखिए अगर ये हमारी प्रारंभिक मूल्य है, ठीक है, और हम यहां पर अंतिम मूल्य लिखते हैं, तो अगर हम यहां पर प्रतिशत वृद्धि की बात कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है अब 100 से इसको बढ़ाओगे, अगर मैंने इसको 20 से बढ़ाया तो ये कितना बन गया, 120 बन गया। तो यहां पर हमने क्या किया, इस प्रारंभिक मूल्य को हमने कुछ मूल्य से बढ़ा दिया। वहीं अगर आप अ, कमी की बात कर रहे हैं तो 100 से अगर मैंने इसको 20 कम करके यहां पर 80 बना दिया तो यहां पर हम क्या कर रहे हैं, कहीं ना कहीं कम कर रहे हैं, तो यहां पर आप प्रतिशत अ, कमी निकालेंगे। तो देखिए, अगर यहां पर कमी की बात करें तो प्रारंभिक मूल्य बड़ा है और जब वृद्धि की बात करें तो अंतिम मूल्य बढ़ा है। इसलिए जब आप फॉर्मूला देख रहे हैं तो यहां पर हम अंतिम मूल्य में से प्रारंभिक मूल्य को घटाते हैं, क्योंकि जब वृद्धि किया जाता है तो अंतिम मूल्य बढ़ा निकल के आता है, और कमी जब करते हैं तो प्रारंभिक मूल्य बड़ा होता है और अंतिम मूल्य छोटा होता है, इसलिए प्रारंभिक मूल्य में से अंतिम को घटाया जाता है। और बटे में, बटे में हमेशा वो संख्या होती है जिसके रेफरेंस पर आप निकाल रहे हैं प्रतिशत। हमेशा हम प्रारंभिक मूल्य के रेफरेंस में यहां पर प्रतिशत निकालते हैं। तो अगर हम इस इसमें अगर हम प्रतिशत कमी निकालें, ज्ञात करें कि कितना होगा, तो देखिए फॉर्मूले में बिठाते हैं, 100 में से 80 माइनस होगा तो 100 माइनस 80 बटे सौ और गुणे में यहाँ पर सौ आ जाएगा, ठीक है। इस सौ और सौ को काट दिया जाए तो सौ में से अस्सी घट गया तो बीस प्रतिशत की कमी आ गई, ठीक है। मजे की बात यह है कि अगर मैं इसे प्रारंभिक मूल्य मान लेता हूं, ठीक है, और इसे हम अंतिम मूल्य मान लेते हैं, तो अगर इसे हम अनुपात निकालें कि 100 और अस्सी को अगर हम अनुपात में लिखें तो यहाँ 20 से कटेगा तो 5 आएगा, यहाँ पे 20 से कटेगा तो 4 आएगा। अगर प्रारंभिक मूल्य 5 है और अंतिम मूल्य 4 है, अब देखते हैं कि प्रतिशत कमी कितनी आ रही है, ठीक है। तो देखिए फॉर्मूला तो यही लगेगा हमारा। फॉर्मूला क्या है, अंतिम में अंतिम मूल्य को घटाया जाएगा प्रारंभिक मूल्य से, यानी पांच माइनस चार बटे प्रारंभिक मूल्य हमारा पांच था और गुणे में सौ करेंगे। ये सौ जो है पांच से कटेगा बीस बार और पांच माइनस चार होता है कितना, एक होता है, तो एक गुणे बीस हो गया बीस। तो यहां पर भी बीस प्रतिशत आ रहा है और यहां पर भी बीस प्रतिशत आया था, इसलिए वो आ रहा है क्योंकि प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य का जो अनुपात है उसको हम नहीं बदल रहे हैं। चाहे आप सौ अस्सी लिखें, वहां पर भी पांच अनुपात चार ही है अनुपात, क्योंकि बीस गुणा करने से ये बना और बीस बीस काटने पर पांच और चार का प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य का अनुपात निकल के आ गया। और दोनों में ही अगर हम प्रतिशत कमी की बात करें तो वहां भी बीस प्रतिशत, यहां भी बीस प्रतिशत। तो प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य को अगर हम यहां पर किसी भी अनुपात को ना बदलें तो चाहे वो प्रतिशत वृद्धि हो, चाहे प्रतिशत कमी हो, या एक दूसरे के तुलना में अगर आप कोई भी प्रतिशत निकाल रहे हैं वहां पर भी आपका जो है प्रतिशत में कोई भी बदलाव नहीं आएगा। इस पॉइंट को आप नोट करके रख सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, कुछ और फॉर्मूले देखते हैं। अगर हमें ये निकालना है कि ए बी का कितना प्रतिशत है तो हमें करना पड़ेगा ए बटा बी गुने सौ। देखिए हमें बी के तुलना में हम ए की मान निकाल रहे हैं, तो जिसके भी तुलना में, जिसके भी रेफरेंस में आप निकाल रहे हैं वो बटा में चला जाएगा, और उसके रेफरेंस में आप क्या निकाल रहे हैं, बी के रेफरेंस में आप ए को निकाल रहे हैं, तो जो निकाल रहे हैं उसको हम न्यूमरेटर में लिखेंगे, यानी कि अंश में लिखेंगे, और जिसके तुलना में निकाला जा रहा है वो हर में आ जाएगा, तो ए बटा बी गुने सौ। अभी पिछले वाले में हम वृद्धि निकाल रहे थे, तो वृद्धि निकालने का मतलब यही हो गया कि अंतिम मूल्य में से आप प्रारंभिक को घटा रहे तो वो वृद्धि हो गई, लेकिन किसके तुलना में, प्रारंभिक मूल्य में, इसलिए प्रारंभिक मूल्य वहां पे आपके हर में आ रहा था। तो जिसके भी तुलना में आप निकाल रहे हैं प्रतिशत वो हमेशा बटे में जाएगा, और गुणे सौ इसलिए कर देते हैं क्योंकि हमें प्रतिशत मान निकालना है। आशा करता हूं कि ये वाला स्टेटमेंट भी आपको समझ में आया होगा और ये भी हम यूज करने वाले हैं हमारे सवालों में। अब हम बात करते हैं औसत की। देखिए औसत का मतलब होता है मूल्यों का योग बटे मूल्यों की संख्या। जैसे कि हमें कुछ मूल्य दे दिए यहाँ पर, पैंतालीस हो गया, पचपन हो गया, साठ हो गया, पचहत्तर हो गया, अस्सी होगा। इसका औसत अगर निकालना है तो औसत होता है मूल्यों का योगफल, तो इन सभी को जोड़ना होगा। तो पैंतालीस प्लस पचपन प्लस साठ प्लस पचहत्तर प्लस अस्सी और बटे में संख्या कितनी है, एक दो तीन चार पांच, तो पांच से बांट देंगे इसको, जो संख्या आएगी वो इसका औसत होगा। तो अगर इसको जोड़ना चालू करते हैं तो पैंतालीस प्लस पचपन हो गया कितना, सौ हो गया। सौ में साठ जोड़िएगा तो हो जाएगा वन सिक्सटी, एक सौ साठ में अस्सी जोड़ेंगे दो सौ चालीस, और दो सौ चालीस में पचहत्तर जोड़िएगा तो तीन सौ पंद्रह आएगा। मतलब तीन सौ पंद्रह में बटे पांच हो गया और यहाँ पर तिरसठ हमारा औसत निकल गया। एक तरीका तो यही है औसत निकालने का।
एक दूसरा तरीका और होता है डिविएशन से, वो भी देख कर रखते हैं क्योंकि एग्जाम में कहीं-कहीं हमारा जो कैलकुलेशन है वो फटाफट उससे हो जाता है। तो देखिए आपको जो मन चाहे वो आप औसत मान लीजिए, मान लेते हैं कोई भी वैल्यू। तो देखिए मुझे यहाँ पर, यहाँ पर जो संख्या दी हुई है इसमें से अगर कोई एक संख्या लिया जाए तो हमारा जो कैलकुलेशन है वो आसान हो जाता है। तो क्यों ना हम बीच की संख्या लें, क्योंकि बीच की संख्या लेते हैं तो कहीं ना कहीं जो औसत होती है वो 45 से बड़ी होती है और 80 से छोटी होती है। तो इसके बीच की कोई भी संख्या ले लीजिए, सबसे बढ़िया होगा बीच की संख्या ही ले लीजिए। मान लेते हैं कि औसत 60 है। अब हमें करना क्या होगा, इस तरह से ब्रैकेट बना दीजिए और बटे में 5 कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो है 5 संख्याएं हैं, जितनी संख्या होंगी उसको हम वहां पे बांटेंगे, उसी से बांटेंगे। अब इस ब्रैकेट के अंदर हमें लिखना क्या है, हम देखेंगे कि एक एक संख्या से इस 60 जो हमने औसत माना है, इस 60 से हर एक संख्या का अंतर कितना है। यदि संख्या छोटी है तो हम वहां पे ऋणात्मक संख्या लिखेंगे, लेकिन यदि संख्या बड़ी है तो वहां पे हम धनात्मक संख्या लिखेंगे। जैसे कि 45 से 60 का जो अंतर है वो 15 का है, लेकिन जो 45 है वो छोटी है, इसलिए हम यहां पर क्या लिखेंगे, माइनस का 15 लिखेंगे। और ये जो 55 है ये इससे 5 छोटा है तो हम ऋणात्मक माइनस पांच लिखेंगे, प्लस जीरो क्योंकि 60 और 60 का अंतर तो शून्य ही है, और 75 जो है 60 से 15 बड़ा है, बड़ा होने पर हम धनात्मक संख्या लिखेंगे, और 20 बड़ा है ये तो यहाँ पर फिर से एक बार प्लस का 20 लिख देंगे। अब देखिए करना क्या है, इस अंतरों को हम जोड़ेंगे और घटाएंगे, अगर माइनस है तो, तो 15 से 15 कट गया, और 60 में यहाँ पर देखिए माइनस का 5 और प्लस का 20, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका प्लस का 15 बटे पांच, और पांच बटे पंद्रह होता है 3। अब 60 में 3 जोड़िएगा तो कितना आ जाएगा, 63। तो देखिए आप चाहे औसत ऐसे निकालिए या ऐसे निकालिए, बात एक ही है, ठीक। दोनों तरीके इंपॉर्टेंट हैं। कहीं कहीं सवालों में बहुत ही टिपिकल डेटा दे देता है, वहां पे अगर आप इस, इस तरीके से आप निकालेंगे औसत तो आसान होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये तो कुछ बातें हो गई कि सवाल हमारे जो आते हैं प्रतिशत से, औसत से और अनुपात से, तो हमने उसके कुछ सूत्र देख लिए। अब हम आते हैं सवालों पर। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पाई चार्ट देख रहे हैं। तो देखिए सबसे पहला काम हमारा होता है कि जो निर्देश दिया हुआ है उसको अच्छे से पढ़ लीजिए ताकि समझ में आ जाए कि करना क्या है, उसके बाद फिर सवाल देखेंगे। तो देखिए पहले निर्देश पढ़ते हैं। नीचे दिए गए पाई चार्ट में किसी छात्र द्वारा एक परीक्षा के 5 विषयों में प्राप्त अंक दिए गए हैं। उसके प्राप्त अंकों का योग जो है वो है फोर फिफ्टी, चार सौ पचास है, और पाई चार्ट में का भली भांति अध्ययन करके नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। अब देखिए हमको पाई चार्ट पढ़ना है, तो देखिए अगर हम यहाँ पर देखें तो ये जो है ये आपको संख्या जो है इस कोण के डिग्री मान पर आपको दिया गया है, निर्धारित है। तो अगर हम इस सभी को जोड़ेंगे तो ये हमेशा कितना आएगा, 360 डिग्री आएगा, क्योंकि, क्योंकि एक वृत्त में हमेशा जो पूरा कोण बनता है वो 360 डिग्री का बनता है। तो यहां पर हम देख रहे हैं कि कुल योग जो है उसके परीक्षा में उसने 450 अंक प्राप्त किए, मतलब ये जो 360 डिग्री है वो 450 अंकों के बराबर है।
450 अंकों के बराबर है। और अगर हम भौतिक शास्त्र की बात करें तो उसमें उसने 90 डिग्री लाया, यानी तीन, तीन सौ साठ में से 90 डिग्री लाया तो 450 में से कितना अंक लाया होगा वो इसके समानुपाती रहेगा। जिस अनुपात में आपका डिग्री चलेगा उसी अनुपात में आपके अंक भी चलेंगे। आशा करता हूं ये समझ में आया होगा आपको। तो डिग्री के ऊपर हमने एक चार्ट लिख लिया हुआ है, पहला वाला, इसको हल करने की कोशिश करते हैं। अब देखते हैं कि प्रश्न क्या पूछा हुआ था। छात्र ने कुल अंकों का कितना प्रतिशत भौतिक शास्त्र में प्राप्त किया। अब देखिए भौतिक शास्त्र की अगर बात करते हैं तो अभी हमने देखा था कि इसने 90 डिग्री लाया, तो 90 डिग्री जो है ये कुल अंक का कितना प्रतिशत है हमें निकालना है। तो कुल अंक तो हमेशा 360 डिग्री के बराबर है। अगर आप डिग्री मान में निकाल रहे हैं तो डिग्री मान में ही पूरे को हम कैलकुलेट कर सकते हैं। 90 डिग्री इसने लाया, कुल कितना है 360 डिग्री, तो बटे में 360 डिग्री कर लेते हैं और गुणे में यहां पर 100 कर लेते हैं। 90 से काटिएगा ये 4 बार कटेगा और 1/4 मतलब ये कटेगा आपका 25 से, मतलब इसने भौतिक शास्त्र में 25% अंक प्राप्त किए। ठीक, जैसे कि ए बी का कितना प्रतिशत है तो जिसके तुलना में उसको हम हर में लिखते हैं, तो कुल के तुलना में था तो कुल यहां पर 360 डिग्री और भौतिक शास्त्र में 90 डिग्री था, तो 90 डिग्री बटा 360 गुणे 100 करेंगे तो 25% अंक जो है उसने भौतिक शास्त्र मिला है। आशा करता हूं पहला सवाल आपको आसानी से समझ में आया होगा। अगला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में से किस विषय में छात्र ने 100 अंक प्राप्त किए। तो यहां पर विषय दिए हुए हैं, हमको यह पता करना है 100 अंक किस विषय में आए। तो देखिए हमको हर एक हर एक डिग्री जो है उसका अंक जो है वो निकालने से बढ़िया ये होगा कि 100 अंक के बराबर डिग्री कितना है वो निकालिए। ये ज्यादा छोटा तरीका है। जैसे कि हमने हमको ये पता है कि कुल उसने 450 अंक लाए थे और 450 अंक के बराबर 360 डिग्री है। ये बात तो हमें पता है क्योंकि कुल 360 डिग्री होता है, तो 100 अंक के बराबर डिग्री कितना होगा, क्या हम ये निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं भाई। 360 डिग्री में अगर 450 से भाग देंगे तो ये हो गया एक अंक का डिग्री मान, लेकिन हमें तो 100 अंक का डिग्री मान चाहिए, तो गुणे में हम कर देंगे 100। 90 से इसको काटिएगा तो ये 4 बार कटेगा, ये 5 बार कटेगा, और 5 से 100 को हम 20 बार काट सकते हैं, और 4 गुणे 20 हो गया 80, मतलब कि इस 100 अंक के बराबर 80 डिग्री है। और यहां अगर देखा जाए तो 80 डिग्री गणित में आया, तो यही उत्तर हो जाएगा ए उत्तर जो है कि दूसरे सवाल में कि गणित में उसने 100 अंक प्राप्त किए हुए हैं। आशा करता हूं कि यह सवाल आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल आ चुका है, हल करने की कोशिश करेंगे। गणित और कंप्यूटर विज्ञान में प्राप्त अंक का अंतर तथा निम्न दो विषयों के प्राप्त अंकों के बराबर है। तो हमें करना क्या है, देखिए गणित और कंप्यूटर के बीच का अंतर हमें निकालना है और इन सभी में क्या अंतर है और गणित और कंप्यूटर के बीच में क्या अंतर है, इसमें से कौन सा उसी के अंतर के बराबर है, ये हमें निकालना है। तो देखिए हमको क्या दिया हुआ था, गणित और कंप्यूटर, तो हम देखेंगे कि गणित और कंप्यूटर में कितना अंतर है। तो देखिए गणित ये रहा और कंप्यूटर ये रहा। इन दोनों में अगर अंतर की हम बात करें तो देखिए 70 और 80 में कितना डिग्री का फर्क है, आप देखेंगे 10 डिग्री का फर्क है। अब क्या आप ये बता सकते हैं कि बाकी कौन से दो विषयों में 10 डिग्री का अंतर है? क्लियरली यहां पर पता चल रहा है, ये स्पष्ट है कि 55 और 65 में 10 डिग्रियों का अंतर होता है। तो अगर 10-10 डिग्रियों का अंतर इन दोनों में है, मतलब अंकों में भी बराबर बराबर का ही अंतर होगा। तो रसायन शास्त्र और अंग्रेजी, यानी रसायन शास्त्र और अंग्रेजी जो है, अंग्रेजी और रसायन शास्त्र, ये जो बी उत्तर है ये इसका सही जवाब हो जाएगा कि इन दोनों में जितना अंतर है उतना ही इन दोनों में। पूरा निकालने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप डिग्री में ही सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि डिग्री जो है वही अंकों का समानुपाती है। ठीक, तो तीसरा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। इस छात्र ने कंप्यूटर विज्ञान तथा भौतिक विज्ञान के प्राप्त अंकों का योग इसके रसायन शास्त्र और अंग्रेजी में प्राप्त अंकों के योग से कितना अधिक है? तो कंप्यूटर विज्ञान और भौतिक में इसको जो अंक मिले, यानी कि देखिए कंप्यूटर विज्ञान और भौतिक की अगर हम बात करते हैं तो भौतिक शास्त्र और कंप्यूटर को, इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ गया आपका, हो गया 160 डिग्री आ गया। और हमें ये किससे ज्यादा हमें निकालना है, देखिए रसायन शास्त्र तथा अंग्रेजी, अभी अभी तो जोड़ा था यानी अंतर निकाला था, रसायन शास्त्र और इन दोनों को अगर हम जोड़ेंगे तो देखिए पैंसठ और पचपन का जो योगफल होता है, इन दोनों को जोड़िएगा तो आ जाएगा 120 डिग्री। लेकिन हमें ये निकालना था कि ये योगफल इससे कितना ज्यादा है, तो आप देख पा रहे हैं कि ये 40 डिग्री ज्यादा है। कितना ज्यादा है, 40 डिग्री ज्यादा है। अब हमें ये पता है कि भाई 360 डिग्री का मतलब कुल अंक के होगा, यानी 450 अंकों के बराबर होगा, ये बात तो हमें पता है। तो आप 40 डिग्री निकाल सकते हैं कि नहीं? 40 डिग्री निकालने जाओगे तो यहां देख रहा है कि 360 में आपने 9 बटा किया तो पता चला यहां पर 40 डिग्री आ गया। तो यहां पर भी हम क्या करेंगे, 9 बटा करेंगे तो यहां पर 50 अंक निकल के आ जाएगा। इतना आसान सी बात है। तो ये जो 50 है सी इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आशा करता हूं कि समझ में आया होगा आपको, बहुत ही सिंपल तरीके से आसानी से हम इसको सॉल्व कर रहे हैं। अगला सवाल देखते हैं। तो यहाँ पर अगला सवाल आ चुका है, देखिए पांच विषयों में औसत अंक कितना मिला। तो देखिए हमें तो ये पता है कि पांचों अंक का योगफल कितना था, 450 था। तो 450 बटे पांच कर देंगे, 450 कुल अंक है और बटे में पांच कर देंगे, यही तो औसत होता है, कुल योग बटे संख्या, यानी कितना हो गया नब्बे, नब्बे अंक जो है ये इसका औसत निकल के आ जाएगा, बी उत्तर हो गया। आसानी सी बात है। ठीक है, तो ऐसे जो छोटे छोटे सवाल होते हैं इसको आप पहले अटेम्प्ट में करिए कीजिए, ताकि जो डिफिकल्ट क्वेश्चन है उसमें आपको ज्यादा समय मिले बाद में उसको सॉल्व करने के लिए। अगला सवाल आ चुका है, किसी विषय में छात्र ने 22.2% अंक प्राप्त किया, ये हमें निकालना है। तो किस विषय में इतना अंक प्राप्त किया? देखिए 22.2% प्रतिशत वाले जो वीडियो था उसमें हमने बताया था कि 11.11% जो होता है ये 1/9 होता है। तो अगर यहाँ पे 22.2 है जिसको हम अप्रोक्सीमेटली लिख सकते हैं 2/9, तो 2 बटा अंक किसमें प्राप्त किया? देखिए ये सारे जो विषय है यहाँ पर हमको डायरेक्ट यहाँ पे डिग्री दिया हुआ है, डिग्री मान दिया हुआ है, तो 2/9 निकाल देते हैं पूरे का।
दो बटे नौ किसका निकालेंगे, 360 का हम निकालेंगे, 9 से कटेगा ये कितने बार, 40 बार कटेगा, और दो गुणे चालीस का मतलब 80 डिग्री। तो दो गुणे नौ यानी कि बाईस प्रतिशत, बाईस दशमलव दो प्रतिशत का मतलब होता है दो बटे नौ, और दो बटे नौ का मतलब क्या हो गया, कुल का 80 डिग्री। और 80 डिग्री हम देख पा रहे हैं कि गणित में आया तो हमको पूरा थोड़ी निकालना था, हमको बस डिग्री निकालना था कि बाईस दशमलव दो प्रतिशत मतलब 80 डिग्री हो गया, और 80 डिग्री किसमें आ रहा है, गणित में आ रहा है। आशा करता हूं कि ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए तीन विषय रसायन शास्त्र, गणित और अंग्रेजी में कुल कितना है, तो तीन विषय हमको बता दिया गया, रसायन शास्त्र, रसायन शास्त्र, फिर कह रहा है कौन सा, गणित और अंग्रेजी। यदि इन तीनों को जोड़ते हैं तो पैंसठ प्लस पचपन हो गया एक सौ बीस, और यहां पर अस्सी भी जोड़ोगे तो तीनों का जो योगफल आ गया वो आ गया कितना, दो सौ का आ गया। तो 200 डिग्री के बराबर कुल प्रतिशत मान निकालना है। देखिए तो हमको पता है कि अगर ए बी के तुलना में अगर प्रतिशत निकालना था तो हम ए ऊपर लिखते हैं, मतलब 200, और कुल अंक अगर इसे हम डिग्री में लिख रहे हैं तो कुल अंक का डिग्री मान तो हमें पता ही है ना, 360 है, गुणे में 100 कर देंगे। अगर इस शून्य शून्य को काटते हैं, 4 से 5 बार कटेगा और छत्तीस जो है ये 9 बार कटेगा, मतलब पांच बटे नौ गुणे सौ हो गया। एक बात हमें पता है कि एक बटे नौ का जो प्रतिशत मान होता है वो ग्यारह एक बटे नौ प्रतिशत होता है, लेकिन यहां तो पांच है तो पांच गुना हो जाएगा इसमें, तो उत्तर कितना आएगा, पचपन पांच बटे नौ। ठीक है, ये प्रतिशत वाले वीडियो में हमने बताया था कि एक बटे नौ मतलब ग्यारह एक बटे नौ होता है, लेकिन यहाँ तो पांच बटे नौ है तो इसमें भी पांच गुना हो जाएगा, तो पचपन पांच बटे नौ हो जाएगा। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। ठीक, चलिए अगला सवाल देखते हैं। अब एक नया यहाँ पर पाई चार्ट आ गया। जैसे ही आपको इस तरह का सवाल नया दिखता है तो सबसे पहला काम है निर्देश पढ़ लिया जाए। तो आइए निर्देश पढ़ते हैं। एक प्रकाशक द्वारा एक पुस्तक छापने पर विभिन्न मदों के लिए किए गए खर्च का ब्यौरा यहाँ पे नीचे दिए गए पाई चार्ट में दिया गया है। इसके भली भांति हमें अध्ययन करना है और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है। तो देखिए अब यहाँ पर हमने दो सवाल लिए थे। पहला जो सवाल था वो डिग्री में था, अब हमने प्रतिशत में लिया। प्रतिशत की खूबी यह होती है कि यहाँ पर जो पूरी की पूरी संख्या होगी इसका योगफल हमेशा सौ प्रतिशत के बराबर होगा। ठीक है, अब ये अलग अलग खर्च है, जैसे कागज का मूल्य हो गया, विज्ञापन विविध में, फिर जल्दसाजी का यहाँ पर दिया हुआ है, रॉयल्टी और छपाई में अट्ठारह प्रतिशत, इस तरह से आपका सौ प्रतिशत जो है वो बटा हुआ है। अब हमें ये पता चल गया कि इस तरह से अगर खर्च बटा हुआ है। अब देखते हैं कि सवाल क्या है, जल्दसाजी का खर्च कागज के मूल्य का कितना प्रतिशत है। तो जल्दसाजी यानी ए अगर बी का इतना प्रतिशत है, निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जल्दसाजी का खर्च मतलब कि देखिए किसका खर्च है, जल्दसाजी का, जो कि है पंद्रह प्रतिशत, किसका किसका मूल्य पूछ रहा है? कागज के मूल्य का, है ना, कागज के खर्च का। तो कागज के मूल्य पर हमने 35 खर्च किया तो 35 और गुणे में 100 आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ 5 से काटोगे तो 3/7 आ जाएगा। अब देखिए प्रतिशत वाले वीडियो में हमने देखा था कि 1/7 का मतलब होता है 14.28%। अगर ये 14.28% है तो यहाँ तो 3/7 है, तो 3/7 मतलब इसमें भी गुना 3, इसमें भी गुना 3, तो ये हो जाएगा आपका 42.84%। मतलब लगभग इसका उत्तर कितना हो गया, 43%, 43% इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। 10वें नंबर का सवाल आ चुका है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यदि छपाई में 30,600 रुपए का खर्च होता है तो कितना रॉयल्टी में दी गई होगी, यानी रॉयल्टी में दी गए खर्च की बात करनी है हमें। तो देखिए छपाई में 18% खर्च था, यानी 18% के बराबर क्या है, 18% बराबर है 30,600 रुपया। तो अब हमें पूछ रहा था कि रॉयल्टी में कितना खर्च हुआ, तो रॉयल्टी में 17% खर्च हुआ होगा। यानी अगर 18% का मान इतना है तो 18 से अगर काटेंगे तो देखिए एक बार जाएगा 18, फिर 12 आ रहा है 126, यानी 1700 रुपया। यानी 1% का मान हमने निकाल दिया 1700 रुपया। तो अगर 1% इतना है, हमें 1% थोड़ी निकालना है, हमें तो 17% निकालना है रॉयल्टी के बराबर, तो गुणे में हम 17 कर देंगे। 17 का वर्ग होता है दो सौ अट्ठानवे, टू एटी नाइन, और आगे यहाँ पर दो शून्य और है तो दो जीरो और आ जाएंगे। इतना रुपया जो है हमारा रॉयल्टी में खर्च हुआ, यानी डी जो है इस सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। आशा करता हूं ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जल्दसाजी के संगत केंद्र कोण कितना है। जल्दसाजी में देखिए प्रतिशत मान दिया हुआ है 15%। अब हमें एक छोटी सी बात पता है कि 100% जो होता है यह कुल मान है, और कुल मान का मतलब यह भी तो होता है कि ये 360 डिग्री होता है। तो अगर हमें 15% निकालना है तो 15% का मान कैसे निकलेगा, पहले 1% निकालिए। 1% होगा 360 डिग्री बटे 100, क्योंकि अगर एक, अ, सौ प्रतिशत बराबर इतना है तो 1% बराबर 360 डिग्री बटे 100। लेकिन हमें 1% थोड़ी निकालना था, हमें तो 15% निकालना था, तो हम गुणे में क्या करेंगे, 15 कर देंगे। अब इस शून्य शून्य कट जाएगा, 5 से काटोगे तो यहाँ 3 यहाँ 2 आ रहा है, 2 से 36 को काटोगे तो 18 आएगा, और 18 गुने 3 होता है चौवन, 54 डिग्री। तो इस 15% का मान आ गया 54 डिग्री, ठीक है। तो 11वां क्वेश्चन भी सॉल्व हो चुका है, बहुत ही आसान सा सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। यदि विविध खर्च में 6000 रुपए खर्च हुआ तो रॉयल्टी पर खर्च विज्ञापन के खर्च से कितना अधिक है। तो विविध की बात कर रहा है। अब देखिए विविध का प्रतिशत मान यहाँ पर पता है हमें, विविध में 5% खर्च हुआ, इसका मतलब 5% जो है, इस 5% का मूल्य दिया हुआ है 6000 रुपया, 6000 रुपया हमें दे दिया। अब पूछ रहा है रॉयल्टी का खर्च जो था वो विज्ञापन के खर्च से कितना अधिक था, तो रॉयल्टी का खर्च था 17% और विज्ञापन कहाँ है, विज्ञापन पे था दस प्रतिशत। तो अगर हम यहां से देखते हैं कि इसमें कितना अधिक आया तो आपका जवाब होगा भाई यहां दस प्रतिशत और यहां पे सत्रह प्रतिशत, तो अधिक हो गया सात प्रतिशत, यानी सात प्रतिशत अधिक अगर हम दे रहे हैं तो सात प्रतिशत का मान हमें निकालना है। पांच से काटोगे तो यहां पर बारह सौ आएगा, मतलब एक प्रतिशत का मान हमें पता चल गया बारह सौ रुपया। हमें लेकिन एक प्रतिशत थोड़ी निकालना है, हमें तो सात प्रतिशत निकालना है, तो गुणे बारह सौ कर लेते हैं और बारह सौ गुणे करोगे तो आ जाएगा एटी फोर हंड्रेड रुपया। ठीक है, तो डी जो है इस सवाल का सही उत्तर है। ठीक है, आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा कि रॉयल्टी में हमने सात प्रतिशत अधिक खर्च किया था और पांच प्रतिशत का मान दिया था, तो सात प्रतिशत भी निकल जाएगा। अब यहां से सारणी का सवाल हमने लिया हुआ है। पहले सबसे पहला काम है कि हम अच्छे से निर्देश को पढ़े। तो देखिए निर्देश क्या दिया हुआ है, निम्नांकित तालिका में किसी देश के चार राज्यों की विभिन्न वर्षों की जनसंख्या प्रदर्शित की गई है, तालिका को अध्ययन करके निम्नांकित प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो देखिए ये टेबल है, यहाँ राज्य दिए हुए हैं ए बी सी डी और यहाँ पर वर्ष दिए हुए हैं उन्नीस सौ पचास से चालू हुआ, इसके बाद आप साठ में आए, फिर सत्तर में आए, यानी दशकों का है ये, और आंकड़े जो है ये करोड़ में है। कहने का मतलब एक ग्रामीण क्षेत्र की बात करें और शहरी क्षेत्र की बात करें तो उन्नीस सौ पचास में ग्रामीण क्षेत्र चालीस करोड़ था और यहां पर अगर शहरी क्षेत्र की बात करें तो चौवालीस करोड़ था। वैसे बी की बात करें तो ग्रामीण क्षेत्र पचास करोड़ और शहरी जो था अड़तालीस, ठीक है, अट्ठाईस करोड़ था ये। इसके बाद अगर हम ग्रामीण की बात करते हैं तो यहाँ पर सत्तर और शहरी जो है यहाँ पर चालीस था सी में। तो इस तरह से हम इसको अध्ययन कर सकते हैं। अब देखते हैं सवाल क्या पूछा हुआ है, उसके बाद इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो अगर बी राज्य में किसी दशक में जनसंख्या की वृद्धि सर्वाधिक किसमें हुई, हमें निकालना। बी राज्य के किस दशक में जनसंख्या की वृद्धि सबसे अधिक हुई, ये हमारा पहला सवाल है। तो देखिए हमारा जो ध्यान जाएगा वो जाएगा भाई बी राज्य में, ये हमारा बी राज्य हो गया। अब अगर बी राज्य की हम बात कर रहे हैं तो उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ साठ में यहां पर अगर देखा जाए तो इन दोनों में तो कोई वृद्धि नहीं हुई, यहां पर प्लस आठ हो रहा है, मतलब टोटल में यहां पर आठ करोड़ जनता बढ़ गई, आबादी बढ़ गई। साठ से सत्तर में अगर हम आते हैं, साठ से सत्तर में अड़तालीस से यहाँ चौवन हो रहा है, यानी छह बढ़ रहा है, और यहां पर आप देखेंगे तो अट्ठावन से बासठ हो रहा है, मतलब चार बढ़ रहा है, मतलब टोटल यहां पर दस करोड़ जनता बढ़ गई। आगे बढ़ेंगे तो देखिए ये चौवन से यहाँ पर माइनस का दो हो गया और यहाँ पर प्लस का दो हो गया बासठ से चौसठ में, मतलब कि ये शून्य हुआ। अब आगे बढ़ते हैं तो ये दोनों आपका कुछ भी बढ़ नहीं रहा है ना घट रहा है, लेकिन यहाँ पर आपका दो बढ़ रहा है, मतलब कि कुल उन्नीस सौ अस्सी से नब्बे में आपका दो करोड़ की जनता बढ़ी। तो सबसे सर्वाधिक वृद्धि जो हुई बी राज्य के अंदर वो हुई 1960 से 70 में 10 करोड़ का। आशा करता हूं कि ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं। अब इस सवाल में ए राज्य के शहरी क्षेत्र की बात कर रहे हैं और यहां पर बोला गया कि किस दशक में जनसंख्या का प्रतिशत वृद्धि सर्वाधिक रही। तो देखिए हम ए राज्य के अब शहरी क्षेत्र के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब कि इस, इस डेटा को ऊपर हमारा ध्यान जाना चाहिए। अब देखिए हम यहां पर प्रतिशत मान निकालेंगे, तो प्रतिशत मान का मतलब हम जानते हैं कि प्रतिशत वृद्धि जो होती है, प्रतिशत वृद्धि कैसे निकाला जाता है, अंतिम मूल्य में से आप प्रारंभिक मूल्य घटाइएगा डिवाइडेड बाय प्रारंभिक मूल्य और गुणे में 100 करना पड़ता है। ये छोटी सी बात हमने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बता दी थी। तो अगर हम यहां से 44 से 44 बढ़ा रहे, मतलब अंतिम मूल्य और प्रारंभिक मूल्य बराबर हो गया, मतलब यहां पर तो आपका 0% की वृद्धि हुई। अब 60 से 70 के दशक में जाएंगे तो देखिए यहां पर 4 बढ़ रहा है, तो अंतिम माइनस प्रारंभिक 4 हो गया। लेकिन हम यहां पर बटे में क्या करेंगे, प्रारंभिक से बांट देंगे और गुणे में 100 करेंगे और ये 4 कटेगा इससे 11 बार, और 1/11 हम आपको बता चुके हैं प्रतिशत वाले वीडियो में, ये होता है 9.09%, ठीक है। तो ये आसानी से हमने निकाल दिया। 70 से 80 के दशक की अगर बात करते हैं तो यहां पर 7 की वृद्धि हो रही है, तो लेकिन 7 किस में बढ़ा, ये 48 में बढ़ा, गुणे में 100। अगर ये 48 के जगह पे होता 49, 48 के जगह पे 49 होता तो 7 से ये 7 बार कट जाता, और 1/7 का मतलब होता है 14.28%, मतलब लगभग, लगभग ये 14% के आसपास आएगा। और आखिर में यहां पर 1980 से 90 की बात करते हैं तो यहां पर अंतिम माइनस प्रारंभिक करोगे तो 3 की वृद्धि हो रही है, लेकिन हम हमेशा प्रारंभिक मूल्य के रेफरेंस में निकालते हैं तो 55 गुणे 100, ठीक है। तो लगभग अगर देखा जाए तो इसका वैल्यू जो है 5% से भी कम होगा या उससे भी कम होगा, ठीक, उसके आसपास ही रहेगा वैल्यू, ठीक है। तो सर्वाधिक की बात करें तो 1970 से ये, अ, 80 में ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूं कि ये आपको समझ में आऊंगा 14 नंबर का सवाल। अब देखिए यहाँ पर अगला सवाल दिया हुआ है, वर्ष 1990 में राज्य सी की शहरी जनसंख्या उसके ग्रामीण जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है। तो अब हमको जाना है सी में और हमें 1990 की बात कर रहा है, मतलब इसकी बात कर रहा है। तो हमसे ये पूछा गया कि राज्य सी में जो शहरी जनसंख्या, शहरी जनसंख्या कितनी है, 57 है, और, अ, ग्रामीण कितनी है, 70 है। तो शहरी जनसंख्या यानी 57, ग्रामीण जनसंख्या यानी 70 का कितना प्रतिशत है, यही हमसे पूछ रहा है। तो ए बी का कितना प्रतिशत है, कैसे निकाल, निकाला जाता है, ए बटा बी गुणे 100। ये छोटी सी बात तो हम जानते ही हैं। शून्य शून्य कटेगा तो 570 बटे सात आएगा। अगर 560 होता तो 80 आता, 80 से थोड़ा ज्यादा है, 10 ज्यादा है, मतलब एक दशमलव कुछ आएगा, मतलब 81% के आसपास उत्तर है। तो ये जो ए है इसका सही जवाब हो गया, ठीक है।
तो आशा करता हूं कि ये सवाल आपको समझ में आया होगा, आसान सी ही बात है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। 1970 में राज्य डी की शहरी जनसंख्या उसकी ग्रामीण जनसंख्या से लगभग कितना प्रतिशत कम है। अब यहां पर प्रतिशत कमी निकालना है, मतलब आपको पहले तो अंतर लेना पड़ेगा, बटे में आपको प्रारंभिक मूल्य निकालना होगा, उसके बाद आपको प्रतिशत निकालना होगा। तो 1970 में हम बात कर रहे हैं और यहां पर हम 1970 में डी की बात कर रहे हैं, मतलब इसकी हम बात कर रहे हैं। तो ये आपका प्रारंभिक मूल्य बन गया और ये आपका अंतिम मूल्य बन गया कि कितना कम है। तो अगर यहाँ पे हमें प्रतिशत कमी निकालना है तो एक छोटी सी बात हम जानते हैं कि प्रतिशत कमी जो होती है वो होती है प्रारंभिक माइनस अंतिम बटे प्रारंभिक मूल्य। तो अगर हम यहाँ पे प्रतिशत कमी निकालने जाएंगे तो इसका फॉर्मूला हमने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ये होता है प्रारंभिक मूल्य में से आपको अंतिम माइनस करना, मतलब 63 में से 37 माइनस करोगे तो आएगा 26, 26 बटे में आपका प्रारंभिक मूल्य यहाँ पर 63 है, गुणे में 100 कर दीजिए। अब अगर ये छब्बीस के जगह 27 होता तो तीन बटे सात बन जाता और गुणे में 100, मतलब लगभग एक बटा सात तो होता है 14, तो तीन है तो 42 के आसपास आएगा। अब देखिए आप फंस गए, यहाँ 41 भी है 42 भी है, ऐसे में आप अप्रोक्सीमेशन यानी लगभग अंदाजे नहीं निकाल सकते, तो यहाँ पूरा कैलकुलेशन करना पड़ेगा, रिस्क नहीं लिया जा सकता। तो 2600 को बांट देते हैं हम तिरसठ से, 63 से, तो चार बार कटेगा तो चार गुणे छह होता है चौबीस, और यहाँ पर तीन से बारह और आएगा, मतलब दो सौ बावन बन जाएगा ये। और इसको बांटेंगे तो यहाँ 80 आएगा, 80 आने का मतलब एक बार ये 63 तिरसठ से कटेगा, और इसको माइनस करेंगे तो भाई यहाँ पर आ जाएगा 17, और यहाँ पर आप दशमलव लगाओगे तो एक शून्य और आएगा। लगभग ये तीन बार या उससे भी छोटा दो, दो नौ के आसपास लगभग इसका वैल्यू जाएगा, तीन से थोड़ा सा छोटा है, ठीक है, एक सौ अट्ठानवे से थोड़ा सा छोटा है, मतलब उस 41.29% के आसपास आ रहा है। अब ये 49.29% क्या 42 के पास है कि 41 के पास है? 41 के पास है, तो डी उत्तर जो है इसका सही जवाब होगा, ठीक है। आशा करता हूं ये आपको समझ में होगा। जब भी ऐसे कुछ मान मिल जाते हैं जो कि काफी करीब है तो हमको पूरा का पूरा कैलकुलेट करना ही होगा, ठीक है। अदरवाइज बहुत दूर है तो हम यहाँ पर कैलकुलेशन में थोड़ा सा लगभग मान निकालकर हम कैलकुलेट कर सकते हैं। 17 नंबर का सवाल आ चुका है, ये इसको सॉल्व करते हैं। 1960 में ए राज्य, मतलब 1960 में ए राज्य की बात हो रहा है, शहरी जनसंख्या उसके कुल जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? तो ये शहरी जनसंख्या और कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है पूछ रहा है। तो ए बी का कितना प्रतिशत है निकालने के लिए हमें पता है होता है 44 बटे कुल, यानी कि 44 कुल का कितना प्रतिशत, तो कुल करोगे तो यहाँ 94 आ जाएगा गुणे में 100। अगर ये 100 होता, नीचे 100 होता तो 100 से 100 करके 44 आ जाता। तो अगर आपको यहाँ पर रिस्क लग रहा है तो पूरा भी कैलकुलेट करके देख सकते हैं। 4400 को यदि हम 94 से काटते हैं तो आप देखते हैं कि चार बार जा रहा है, चार बार मतलब कि फोर इंटू नाइनटी करोगे तीन सौ साठ आएगा, और यहाँ पर आपका चार से सोलह और आएगा, मतलब थ्री सेवेंटी सिक्स, इस तरह से हम लिख सकते हैं। अगर इसको माइनस करेंगे तो चार यहाँ पे आएगा और ये तीन बन गया, तीन बन गया मतलब यहाँ पर तेरह यानी सिक्स फोर्टी आ गया। और सिक्स फोर्टी का मतलब नाइनटी फोर में कितना गुना करना पड़ेगा हमें, लगभग देखिए अगर छह गुना करेंगे या सात गुना करेंगे लगभग सात होगा, सात से थोड़ा छोटा है लेकिन लगभग में अगर हम देखेंगे तो सैंतालीस प्रतिशत के आसपास आ जाएगा, छियालीस दशमलव कुछ आना है, तो अंदाजे हम यहाँ पे सैतालीस प्रतिशत हम लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए अगला सवाल देखते हैं। यहाँ पर अब हमने दंड आरेख लिया हुआ है, तो अगर इसको हम देखेंगे तो सबसे पहले निर्देश पढ़ना बहुत जरूरी है। तो आइए निर्देश में देखते हैं क्या दिया हुआ है, ठीक है। प्रश्न 18 से 22 में दिया हुआ है, निम्नलिखित दंड आरेख किसी देश के विभिन्न राज्यों में एक वर्ष में चावल तथा गेहूं के उपज दर्शाता है। इस ग्राफ का आधार पर निम्न प्रश्न दी। तो देखिए ये ग्रे वाला जो है ये आपका चावल है और ये जो दूसरा व्हाइट कलर का है वो आपका गेहूं है। तो अगर हम यहाँ राज्य की बात करते हैं तो A B C D E पांच राज्य है, किसी एक वर्ष की बात कर रहा था ये। और यहाँ पर अगर हम उपज की बात करें तो लाख टन में है, मतलब एक ही अगर चावल की उपज की बात करें तो आठ लाख टन है, एक ही गेहूं की बात करें तो सोलह लाख टन है। इस तरह से हम इसको पढ़ेंगे ग्राफ को। अब देखिए क्या दिया हुआ है, चा-, चावल का सबसे अधिक उत्पादन वाला राज्य कौन सा है? तो चावल का मतलब हम जानते हैं, चावल का मतलब ये वाला है, और चावल में सबसे अधिक उत्पादन यहाँ पे हो रहा है, तो सबसे अधिक उत्पादन कौन कर रहा है, बी कर रहा है, ठीक है। आसान सा सवाल है, इस तरह के सवाल आपको पहले करने हैं आपके एग्जाम में, बाद में आप डिफिकल्ट सवाल भी लगाइएगा। अब देखिए अगला सवाल आ चुका है, यहाँ पे पूछा है उल्लेखित राज्यों में चावल का औसत उत्पादन कितना है। औसत हमें पता है कि योगफल बटे गुना में, अ, पांच करना पड़ेगा क्योंकि पांच राज्य है। तो सबसे पहले यहाँ से चावल की बात करते हैं, तो चावल यहाँ पे आठ है, आठ में दस जोड़ोगे ये आपका अट्ठारह बन गया, अट्ठारह में ये हो गया चार जोड़ोगे तो ये बन जाएगा आपका बाईस, बाईस में इस चार को जोड़ोगे छब्बीस और इस दो को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, अट्ठाईस आ जाएगा। तो औसत यदि हमें निकालना है, क्या निकालना था, औसत, तो ये होता है योगफल जो कि आ गया अट्ठाईस बटे में कितनी राज्य है पांच, तो ये आपका बन जाएगा पच्चीस से पांच बार कटेगा, तीन आगे आ गया तो तीन यानी कि तीस छह बार आ जाएगा, दशमलव पांच, अ, पांच दशमलव छह आ जाएगा, यानी बी जो है इस सवाल का सही उत्तर हो गया, ठीक है। आसान सी बात है, अट्ठाईस जो है इस चावल के उपज का जो योगफल था वो अट्ठाईस आया था और बटे में पांच करेंगे क्योंकि हम औसत निकाल रहे हैं, ठीक। अगला सवाल, सभी उल्लेखित राज्यों में चावल और गेहूं के उत्पादन किस राज्य में न्यूनतम हुआ? तो देखिए किस राज्य में न्यूनतम हुआ, तो देखकर ही समझ में आ रहा है कि सबसे न्यूनतम यहाँ पर है। इन दोनों को यदि जोड़ा जाएगा चार प्लस दो छह है, इसको जोड़ेंगे यहाँ पर आठ है, और यहाँ पर अगर जोड़ेंगे तो दो प्लस छह यहाँ पर भी आठ का ही हो रहा है। तो यहाँ पर जो है छह सबसे न्यूनतम है, यहाँ पर तो पहले ही दस बढ़ गया, यहाँ पर आठ चला गया, तो बाकी गेहूं को भी जोड़ोगे तो और ऊपर चला जाएगा, मतलब न्यूनतम जो है वो आपका डी है। देखकर ही समझ में आ रहा है, इसमें आपको कुछ भी सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तो इस तरह के आसान आसान सवाल अगर पेपर में आते हैं उसको आप पहले करिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या दिया, उल्लेखित राज्यों में चावल के कुल उत्पादन और उन राज्यों में गेहूं के कुल उत्पादन के साथ का अनुपात हमें निकालना है, ठीक है।
अनुपात है। अनुपात वाले सवाल बहुत ही आसान होते हैं। तो देखिए, अगर हम चावल का कुल योग करते हैं तो ये तो 28 हो गया, और इसके साथ मतलब चावल के साथ हमें किसका अनुपात निकालना है, गेहूं के उत्पादन का निकालना है, तो चावल अनुपात गेहूं हमें निकालना है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर चावल की बात करें तो 28 है। ऑप्शन देखते साथ यही समझ में आ रहा है क्योंकि 28 से कटने वाला एक ही मात्र संख्या जो है वो है 14। तो अगर हम पूरा भी कैलकुलेट करना चाहते हैं तो देखिए दूसरी संख्या भी कैलकुलेट करेंगे, ये हो गया 16, 16 में 2 जुड़ेगा 18, 18 में ये 4 जोड़ेंगे तो आ गया 22, 22 में यहां पर 2 जोड़ेंगे तो आ जाएगा 24, 24 में इस 6 को जोड़ेंगे तो आ जाएगा 30। अब इसका अनुपात निकालेंगे तो 2 से कटेगा तो आ जाएगा 14 अनुपात 15, 14 अनुपात 15 जो है इसका करेक्ट अनुपात हो जाएगा, ठीक है। आशा करता हूं कि आपको ये समझ में आया होगा, ठीक। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगला सवाल देखते हैं। अब देखिए चावल और गेहूं में उत्पादन में अंतर किस राज्य में अधिकतम है। तो अगर अधिकतम की बात करते हैं, यहां तो कोई अंतर ही नहीं है, यहां पर 2 का अंतर है, यहां पर कितना है 4 का अंतर है। इसमें अगर देखते हैं 2 और 8 इस, आ, 10, यानी कि इसमें 8 लाख टन का अंतर है, और इसमें 8 और 16 में भी 8 लाख टन का अंतर है। तो अधिकतम अंतर वाले जो दो राज्य है वो ए और बी है, इन दोनों में समान अंतर है 8 लाख का। तो उत्तर क्या हो जाएगा, डी, ए और बी दोनों में अधिकतम अंतर है, ठीक है। आशा करता हूं ये सवाल समझ में आया होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अब देखिए ये लाइन चार्ट आ चुका है यहाँ पर, रेखा चित्र, इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। पहले सबसे पहला काम निर्देश अच्छे से पढ़िए। प्रश्न 23 से 27 में नीचे दिए गए ग्राफ में दो कंपनी है ए तथा बी, 6 वर्षों में उनके निर्यात और आयात का अनुपात दिया, यानी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का यहाँ पर हमें अनुपात दिया हुआ है, निर्यात और आयात का। तो अगर हम किसी कंपनी ए की बात कर रहे हैं तो कंपनी ए का मतलब है जो line dot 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 dot, यानी कि सॉलिड लाइन नहीं है, मतलब ये आपका कंपनी ए बन गया। और दूसरा वाला जो लाइन है ये वाला लाइन आपका कंपनी बी बन गया, इस तरह से चल रहा है, ठीक है। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा कि दोनों लाइन किस तरह से चल रहे हैं। तो अगर हमसे ये पूछे जाए कि 2001 में कंपनी ए और कंपनी ए या फिर कंपनी ए की बात करते हैं, यहां पर आपके निर्यात और आयात का क्या अनुपात था, तो कंपनी ए की बात कर रहे हैं हम 2001 में, तो यहां पर ये ग्राफ में यहां पर इस वाले पॉइंट पर आया, मतलब ये कितना हो गया 1.25, मतलब जो निर्यात है कंपनी ए का बटे में जो आयात है ये आपका कब का है, ए का, और कौन से वर्ष में है 2001 का, ये हमको कितना मिल गया 1.25 मिल गया। अब इस 1.25 का मतलब होता है 5/4। यदि हम दूसरे कंपनी की बात करें यानी ए की 2002 की बात करें तो यहां पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 7/4। कैसे ये हमने कैलकुलेट किया, देखिए अगर हम यहां पर 125 लिख रहे हैं, 1.25 लिख रहे हैं, 1.25 का मतलब क्या होता है, एक दशमलव दो पांच का मतलब है गुणे सौ कर लीजिए और बटे में भी सौ डाल दीजिए। तो गुणे सौ और बटे में सौ करने का मतलब हो गया, ये हो गया एक सौ पच्चीस बटे सौ। तो अगर हम इसको पच्चीस से काट देंगे तो ऊपर पांच आ जाएगा और नीचे चार आ जाएगा। ये चीज हमें माइंड में करना है और माइंड में करके हम यहाँ पर पांच बटे चार लिख रहे हैं, ठीक है। ये सारी छोटी छोटी बातें जो है हमें माइंड में करके कैलकुलेशन को तेजी से करना है। आगे बढ़ते हैं तो अब हम देखते हैं यहाँ पर जो सवाल दिया हुआ है उसमें कैसे हमें इसे हल करना है। देखिए क्या पूछ रहा है, एक कंपनी थी ए, कंपनी ए का वर्ष दो हज़ार एक और दो हज़ार दो में निर्यात जो था टोटल वो था नब्बे करोड़ का था। तो इन वर्षों में इन कंपनियों का कुल आयात कितना है? देखिए इसे हम ज्ञात नहीं कर सकते हैं, इसे हम ज्ञात नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते वो मैं अभी आपको बताता हूं। देखिए अगर हमें निर्यात दिया हुआ है, ठीक है, कंपनी ए का निर्यात जो है हम ले रहे हैं दो हज़ार एक में, प्लस कंपनी ए का निर्यात ले रहे हैं कब, दो हज़ार दो में, और इन दोनों को जोड़कर हम लिख रहे हैं कितना, नब्बे करोड़ लिख रहे हैं, ठीक है, नब्बे करोड़ लिख रहे हैं, ठीक है, इतना हमने लिख दिया। अब समझिए यहां पर हमें तो यहां पर दिया हुआ है कि कंपनी ए का दो हज़ार एक में निर्यात जो था और बटे जो आयात था ये हमें दिया था वन पॉइंट टू फाइव, और कंपनी ए का ही हमें दो, दो हज़ार दो में अभी हमने देखा था कंपनी ए का दो हज़ार दो में कितना था वन पॉइंट सेवन फाइव। ए अभी तो देखा ही था हमने, ए का निर्यात यहां पर था वन पॉइंट टू फाइव, और दो की अगर हम बात करते हैं तो दो का कितना दिया हुआ है वन पॉइंट सेवन फाइव। दो हज़ार दो में इनका निर्यात और आयात की अगर हम अनुपात की बात करें तो यहां पर यह हो जाएगा वन पॉइंट सेवन फाइव। One point two five अभी देखा था पांच बटे चार होता है और ये होता है आपका सात बटे चार। कैसे आया, फिर से एक बार हम आपको बताते हैं कि यहां पर सात बटे चार आ कैसे रहा है। देखिए वन पॉइंट सेवन फाइव को हम क्या करेंगे, सौ से गुणा करेंगे और सौ से भाग देंगे, ये हो जाएगा एक सौ पचहत्तर बटे सौ, और अगर हम इसको पच्चीस से काटते हैं तो आ जाएगा सात बटे चार। तो इस तरह से हमने वहां पर सात बटे चार लिखा हुआ है। ये चीज जो है आपके माइंड में कैलकुलेशन होना चाहिए, ठीक है। आशा करता हूं ये आपको समझ में आएगा। अब देखिए हमसे सवाल में क्या पूछ रहा था, इन दो वर्षों में कंपनी का कुल आयात कितना है, मतलब हमें क्या करना है, आयात निकालना है, किसका, ए का दो हज़ार एक में, और इसको जोड़ना है आयात किसके साथ, फिर से हमको ए के साथ जोड़ना है दो हज़ार दो में। तो देखिए हमें जो आयात दिया हुआ था, अ, मेरा मतलब है निर्यात जो दिया हुआ था वो अलग-अलग नहीं दिया हुआ है। हमें क्या दिया हुआ है, निर्यात दिया हुआ है ए, ए का एक में और ए का, ये भी ए का ही है, दो हज़ार दो में दिया हुआ है, और इन दोनों का कुल योग इतना दिया है। यदि हमें अलग-अलग दे देता कि नब्बे करोड़ में से इसका इतना है, इसका इतना है, तो हम यहाँ पर निर्यात जो था ए का एक में वहां डाल के हम आयात निकाल लेते, ए का कितना हो रहा है एक में, और यहां से अगर इसका वैल्यू दिया रहता तो यहां से हम निर्यात निकाल लेते ए का दो हज़ार दो में, वहां से आयात आ जाता दो हज़ार दो में। तो अगर आयात दोनों का ए, ए का 2001 में और आयात ए का 2002 में, ये दोनों अगर आ जाता तो जोड़ के हम निकाल लेते। लेकिन हमें यहाँ पर अलग-अलग थोड़ी दिया है, हमें तो इकट्ठा दिया हुआ है। तो इकट्ठा में से 90 करोड़ में से दो, ए का 2001 में कितना निर्यात होगा और ए का 2002 में कितना निर्यात होगा, ये तो हम ज्ञात नहीं कर सकते, इसलिए यहाँ पर ज्ञात नहीं किया जा सकता ही उत्तर होगा। ठीक, आशा करता हूं ये समझ में आया होगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, इसको सॉल्व करते हैं। यदि 2003 में कंपनी बी का आयात को अगर 40% बढ़ा दिया जाता है तो वृद्धि की जाती है, तो वर्ष में निर्यात और बढ़े हुए आयात का अनुपात क्या होगा? तो हमको 2003 में जाना है और बी के पास जाना है। बी माने ये वाला कंपनी और 2003 मतलब ये वाला लाइन। तो अगर बी में हम 2003 की बात करते हैं तो ये वाला डेसिमल पॉइंट आ रहा है यहाँ पर, और ये किसके बराबर है, 1.75 के बराबर है। तो देखिए अगर हम यहाँ पर अनुपात की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो हमको बी का निर्यात और आयात पता चल गया। इसका जो अनुपात है ये दिया हुआ है 1.75, और 1.75 का मतलब अभी देखा था 7/4 होता है। तो देखिए अगर हम निर्यात ले लेते हैं बी का 2003 में और इसके साथ अनुपात बना लेते हैं आयात का बी का 2003 में, ठीक है। इन दोनों के अनुपात की बात करते हैं तो ये अगर 7 है तो ये 4 है। तो अगर हमें ये 40% बढ़ाना है, इसको क्या करना है, हमें 40% से बढ़ाना है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर 70 और 40 कर दूं तो भी हमारा 1.75 1.75 ही तो रहेगा। इसलिए कर रहे हैं क्योंकि 40 का 40% निकालना ज्यादा आसान है और हम डेसिमल वैल्यू से बच जाएंगे। तो 40 का 40% होता क्या है, 40 का 40% मतलब 40 इंटू चालीस बटे सौ, ये शून्य शून्य कट जाएगा, मतलब कितना आ गया, 16 आ गया। तो 40 का 40% होता है 16, मतलब 40 को 40% बढ़ाने का मतलब 40 का 40% उसको जोड़, उस पर जोड़ना, मतलब यहां पर हमें कितना जोड़ना है, 16 जोड़ना है। और 16 जोड़ने के बाद ये बन जाएगा 70 अनुपात छप्पन। और आप जानते हैं कि अगर 14 से हम इसे काट दें, इसे यदि 14 से काटेंगे तो यहां पर 5 बार जाएगा, यहां पर 4 बार जाएगा, मतलब जो अनुपात है वो बन जाएगा पांच अनुपात चार, ठीक है। ए जो है इस सवाल का सही उत्तर है और आशा करता हूं कि ये जो हमने तरीका अपनाया है वो आपको जरूर समझ में आया होगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। देखिए यहां पूछ क्या रहा है, दिए गए वर्षों में से कितने वर्षों में कंपनी ए का जो निर्यात है वो आयात से अधिक है। देखिए हमें तो यहाँ निर्यात और आयात का अनुपात दिया हुआ है, उसको बटे में करके दिया हुआ है। अब ये पूछ रहा है कंपनी ए का जो निर्यात है, कंपनी ए का जो निर्यात है ये इसके आयात से बड़ा होना चाहिए, ठीक है, कंपनी ए के आयात से बड़ा होना चाहिए। तो अगर हम इन दोनों को भाग देते हैं, यानी इस आयात को नीचे ले आते हैं, तो निर्यात जो है कंपनी ए का और बटे में जो आयात है कंपनी ए का, ये क्या होना चाहिए, एक से बड़ा होना चाहिए, ना एक के बराबर, क्योंकि हमको बोला गया ए का निर्यात जो है आयात से अधिक होना चाहिए। अधिक होने का मतलब अगर इसको यहां पर अधिक है तो यहां पर एक से अधिक होना चाहिए। तो कंपनी ए की बात करते हैं, 2001 में तो ये एक ही था, इसको हम नहीं ले सकते। यहां पे आपका था 1.75, 1.25, एक से अधिक है तो ये बिल्कुल सही है, यानी 2001 में। 2002 में जाते हैं, कंपनी ए का यहां पर आ जाएगा 1.75, ये भी सही है क्योंकि एक से बड़ा है। अगले साल यहां पर नीचे गिर के पॉइंट दशमलव सात पांच आ गया, जो कि एक से छोटा है, मतलब आपका निर्यात यहां पर छोटा हो जाएगा, तो इसे भी हम नहीं ले सकते। इसके बाद देखेंगे एक के बराबर, एक के बराबर भी नहीं ले सकते, और ये, अ, अ, एक से बड़ा है, मतलब 2005 में, 2002 में और 2001 में कंपनी ए का जो है निर्यात जो है इस लाइन के ऊपर है, एक के ऊपर है, तो यहां पर तीन वर्ष ऐसे हैं जिसमें ए कंपनी का निर्यात जो है वो आयात से ज्यादा होगा। ठीक है, आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगला सवाल देखेंगे। 2002 में कंपनी बी का निर्यात जो था वो है 50 करोड़, तो इस वर्ष में कंपनी का आयात कितना था? तो 2002 में हमें जाना है और कंपनी बी की बात हो रही है, तो कंपनी बी का जो यहाँ पर, अ, सॉलिड लाइन है वो ये वाला लाइन हो गया, ठीक है, मतलब ये हो गया 2002 में। और यहां से अगर हम देखते हैं तो निर्यात और आयात का अनुपात आ गया 1.25। तो कंपनी बी का निर्यात जो था वो बी का 2002 में बटे में इसका जो आयात था बी का 2002 में, ये कितना है 1.25। थोड़ी देर पहले ही हमने देखा था 1.25 के जगह आप लिख सकते हैं 5/4। अब हमें तो यहां पर निर्यात दिया ही हुआ है ना, ये निर्यात ही तो दिया हुआ है, तो यहां पर जो निर्यात है बी का उसके जगह पे हम क्या लिख देंगे, यहां पे लिख देंगे 50 करोड़, और 5 से कटेगा 10 बार, तो ये 10 इससे 4 से गुना होगा, तो आयात जो आ गया बी का 2002 में वो आ जाएगा 40 करोड़। 40 करोड़ जो है इस सवाल का सही उत्तर है, ए ऑप्शन। ठीक है, तो 26वें नंबर का सवाल हो चुका है। अब चलते हैं 27वें नंबर के सवाल में। अब देखिए दिए गए वर्षों में किस वर्ष में निर्यात और आयात का अधिकतम अंतर होगा, तो देखिए इसे भी हम ज्ञात नहीं कर सकते क्योंकि हमें यहाँ पर वैल्यू नहीं दिया है, हमें अनुपात दिया हुआ है। इसको थोड़ा और गहराई से समझते हैं। जैसे कि हम कोई भी दो साल ले लेते हैं, जैसे कि जो एग्जाम्पल हमने लिया था इस साल को और इस साल को ले लेते हैं। ठीक है, निर्यात जो है ए का और बटे में आयात जो है ए का, कौन से साल में हम बात कर रहे हैं, एक में, 2001 में। ये हमें कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है 1.25 दिया हुआ है, और 1.25 का मतलब हम जानते हैं ये होता है 5/4। दूसरी बात हम करते हैं ए का यहां पर 2002 में निर्यात जो है ए का दो हज़ार दो में, और बटे में आयात जो है ए का दो हज़ार दो में, ये जो है ये है एक दशम, एक दशमलव सात पांच, यानी कि एक दशमलव सात पांच का मतलब हम जानते हैं क्या होता है, सात बटे चार। तो अगर हम इसका अंतर देखते हैं तो यहां पर तो अंतर कितने का आ रहा है, ये तीन का अंतर आ रहा है, और इसमें अंतर आ रहा है भाई एक का। लेकिन हमको ये थोड़ी पता है कि यहाँ पर जो आयात है वो एक्चुअल में पांच है और आयात यहाँ, निर्यात यहाँ पर पांच है और यहाँ पर चार है। ये तो कुछ भी हो सकता है क्योंकि अनुपात दिया हुआ है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर पांच गुणे कर देता हूं, इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम पांच गुणे करके दोनों में ऊपर नीचे पांच गुणे कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा पच्चीस बटे बीस। अभी भी, अभी भी इसका जो मान है वो वन पॉइंट टू फाइव ही होगा, और लेकिन अंतर जो है वो कितने का आ गया, पांच का अंतर आ गया। तो पहले वाले केस में हमने देखा ये ज्यादा था, तीन का अंतर था, और यहां पर हम देख रहे हैं पांच का अंतर है। तो देखिए दिए गए वर्षों में किस वर्ष में निर्यात और आयात का अंतर जो है अधिकतम है, ये हम कैसे बता सकते हैं, जब तक कि हमको वैल्यू ना दे तब तक हम इसको नहीं निकाल सकते, क्योंकि अनुपात है और अनुपात में वैल्यू कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है इसके बारे में हम ज्ञात नहीं कर सकते। अब आते हैं हम आंकड़े पर्याप्तता के ऊपर। देखिए आंकड़े पर्याप्तता का निर्देश जो है ये मेरे पीछे जो इस तरह से लिखा हुआ है पांच, ये पहले आपको निर्देश दिया रहता है और इसके बाद आपको पांच छह सवाल दिए होते हैं। वैसे तो आंकड़े पर्याप्तता सबसे सरल भी होता है और सबसे कठिन भी होता है। सरल इसलिए क्योंकि यहाँ पर आपको पूरा सॉल्व नहीं करना होता है, आपको बस बताना पड़ता है कि दिया गए प्रश्न को और उसके नीचे जो कथन है, क्या ये कथन जो है वो पर्याप्त है ऊपर वाले सवाल को उत्तर देने के लिए, ये बस आपको बताना होता है, मतलब आपको सॉल्व तो नहीं करना है। और इसलिए ये कठिन भी बन जाता है क्योंकि यहाँ पर आपके गणित में से किसी भी टॉपिक से आपको पूछा जा सकता है सवाल, तो सारे टॉपिक का आपको भरपूर जो है ज्ञान जरूर होना चाहिए। तो देखिए आके आइए इसको समझते हैं कि निर्देश क्या है, फिर इसके रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो भी देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले इस तरह का निर्देश आपको आपके पेपर में दिखाई देगा। तो देखिए पढ़ते हैं इसे, अट्ठाईस से लेके तैंतीस जो है इसमें प्रत्येक में एक प्रश्न है और दो कथन है, क वन और क टू दिया हुआ है। ठीक है, अब करना क्या, आपको निर्णय लेना है कि कथन एक और कथन दो का जो उत्तर है, उत्तर देने के लिए पर्याप्त है या नहीं है। ठीक है, आपके विकल्प होंगे तो आपको यह बताना रहता है कि कथन एक और कथन दो जो है इसको अगर आपको दे दिया जाए तो ऊपर दिए हुए प्रश्न जो है क्या वो दोनों पर्याप्त है। तो इनमें से आपको कुछ ऑप्शन रहते हैं A one, A two, A three, A four, A five. जैसे कि ए वन क्या होता है, यदि आपको प्रश्न का उत्तर जो है केवल क वन यानी कि कथन एक से मिलता है लेकिन के क टू यानी कि कथन दो से ना मिलता है, तो आप क्या लिखेंगे, आप ए वन में उत्तर मार्क करेंगे। ए टू का मतलब होता है यदि आपको प्रश्न का उत्तर केवल क टू से मिलता है लेकिन किंतु क वन से आपको ना मिलता हो तो हम क्या करेंगे, ए टू पे मार्क कर देंगे। यदि आपको प्रश्न का उत्तर क वन एवं क टू दोनों को साथ में प्रयोग करने से मिलता है जबकि कोई भी कथन को अपने आप में उत्तर देने के लिए पर्याप्त ना हो, यानी दोनों को मिलाकर जो आपको दिया गया है उन दोनों को मिलाकर अगर हम इसका उत्तर दे सकते हैं तो आप ए थ्री पे मार्क करेंगे। और फिर चौथे पे क्या दिया हुआ है, चौथा जो है यदि यदि उत्तर देने के लिए क वन अपने आप में पर्याप्त है तथा क टू भी अपने आप में पर्याप्त है तो आप यहां पर ए फोर को मार्क करेंगे। और आखिर ये होता है कि यदि आपको प्रश्न का उत्तर क वन एवं क टू दोनों का प्रयोग करने से भी नहीं मिलता है और उत्तर प्राप्ति के लिए आपको कुछ और अधिक सूचना की आवश्यकता पड़ती है, तब आप ए फाइव मानेंगे। आशा करता हूं कि ए वन से लेकर ए फाइव का मतलब क्या है ये आपको समझ में आया होगा। इस तरह का निर्देश आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, आंकड़े पर्याप्तता में। अब देखते हैं कि सवाल कैसे आते हैं। जो यहां पर दिया हुआ था इस तरह से सवाल दिखेंगे। जैसे कि यहां पर 28वें नंबर का सवाल आ चुका है। देखिए इसको हल करने की कोशिश करते हैं। देखिए हमको सॉल्व नहीं करना है, हमको बस ये बताना है ऊपर का प्रश्न जो है ये कथन एक से हो जाएगा सॉल्व कि कथन दो से हो जाएगा, या दोनों मिलाने से होगा, या दोनों अपने आप में पर्याप्त है, या दोनों को मिलाने के बाद भी नहीं होगा और उसमें और भी कुछ सूचना हमें देनी होगी। जैसे कि देखिए सवाल में पूछ रहा है उमेश की आयु कितनी है। अब देखिए हमें निकालना क्या है, उमेश की आयु कितनी है। अब बोला गया कि महेंद्र अपनी बहन से तीन वर्ष छोटा है, तो हमसे तो उमेश के बारे में पूछ रहा है और कथन वन क्या कहा, महेंद्र अपनी बहन से तीन वर्ष छोटा है। तो यहाँ पर उमेश की आयु की तो बात ही नहीं की गई, तो हम कैसे बता सकते हैं कि आयुष उमेश की आयु कितनी होगी। तो कथन एक जो है ये पर्याप्त तो नहीं है। कथन दो पे आते हैं, उमेश की आयु महेंद्र की आयु की आधा है। केवल कथन दो अगर देखेंगे तो इससे हमें यही पता चल रहा है कि महेंद्र की आयु का आधा है। अभी भी हम कहां बता पाएंगे कि उमेश की आयु कितनी है, तो ये भी हमारे में पर्याप्त नहीं है। अगर हम दोनों को कंबाइन करते हैं तो हमें घुमा दिया गया कि देखिए महेंद्र जो है वो तीन वर्ष छोटा है अपनी बहन से और महेंद्र की आधी आयु जो है वो उमेश के बराबर है। तो अगर हमें बहन की आयु दे देता या महेंद्र की आयु दे देता तो हम जरूर निकाल सकते थे कि उमेश की आयु कितनी है दोनों को मिलाकर, लेकिन दोनों नहीं दिया, मतलब दोनों को कंबाइन करने पर भी हम नहीं दे पा रहे। मतलब कि अब हमें और एक कुछ इंफॉर्मेशन देना चाहिए, मतलब उत्तर क्या हो जाएगा इसका ए फाइव जो है इस पर आप टिक करोगे तो डी ऑप्शन जो है ए फाइव इसका सही उत्तर है। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। तो उनतीसवें नंबर का सवाल आ चुका है, इसको हल करते हैं। तीन अंकों की एक संख्या है, संख्या क्या आठ से विभाजित होती है, तो तीन अंकों की एक संख्या हमें दी गई है और बताना यह है कि आठ से विभाजित होती कि नहीं। तो देखिए आठ से विभाजित होने के लिए ये तीन अंकों की संख्या, अब हमें बताना है ये आठ से विभाजित हो रही कि नहीं हो रही। पहला कथन कह रहा है कि इकाई का स्थान जो है दहाई के स्थान से बड़ा है, तो अगर हम यहाँ पे 512 लिख देते हैं तो 512 तो आठ से कट रहा है और इकाई का अंक दहाई के अंक से बड़ा है। और अगर हम यहाँ पे 817 लिख देते हैं तो यहाँ पर इकाई का अंक जो है दहाई के अंक से बड़ा तो है, लेकिन आठ से कट रहा है क्या? बिल्कुल नहीं कट रहा है भाई। मतलब इस कथन से कट भी सकता है आठ से, यानी कि विभाजित हो सकता है और ना भी विभाजित हो सकता है। मतलब ये जो कथन एक अपने आप में जो है पर्याप्त नहीं है, मतलब केवल कथन एक से तो हम नहीं बता पाएंगे कि आठ से कट रहा है कि नहीं कट रहा है।
कथन दो में आते हैं। अब कथन दो में हमें बोला गया था कि संख्या दो और चार से विभाजित होता है। तो देखिए अगर कोई संख्या चार से विभाजित हो रही है तो वो दो से तो विभाजित होगा ही होगा। तो ये तो एक तरह से डबल इंफॉर्मेशन दे दिया। तो यहाँ पर आपको चार से अगर विभाजित हो रही है मतलब दो से तो विभाजित हो गई होगी, तो इसका तो कोई मतलब ही नहीं है इस स्टेटमेंट का। अगर हम देखते हैं कि कोई एक संख्या है तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौबीस और एक ले लेते हैं हम छह सौ अड़तालीस। अब देखिए तीन सौ चौबीस जो है ये हमारा चार से विभाजित होता है, चार से विभाजित होता है, और 648 जो है ये भी आपके चार से विभाजित होता है। लेकिन 324 क्या आठ से विभाजित होता है? नहीं होता है। और क्या ये आठ से विभाजित होता है? जी नहीं। और क्या 648 आठ से विभाजित होता है? जी हाँ, बिल्कुल होता है। मतलब कि देखिए चार से विभाजित होने वाले दोनों संख्या है, लेकिन एक संख्या जो है आठ से विभाजित नहीं हो रहा है, लेकिन दूसरी संख्या जो है आठ से विभाजित हो रही है। इसका मतलब कथन दो भी अपने आप में संख्या को बताने के लिए हमें पर्याप्त नहीं है। अब हम मिला लेते हैं इन दोनों को। इन दोनों को मिलाएंगे तो क्या हमने ये जो एग्जाम्पल लिया था एक्चुअली दोनों में मिले ही हुए थे, क्योंकि देखिए आपका इकाई अंक जो है इससे दहाई के अंक से बड़ा ही है इन दोनों में, लेकिन यहां पर चार से विभाजित भी है, यानी दोनों को कंबाइन ही कर लिया हमने इस एग्जाम्पल में एक तरह से। तो अगर हम यहां पर भी देखें तो दोनों को कंबाइन करने के बाद भी हम नहीं बता पा रहे कि आठ से विभाजित होगा कि नहीं होगा, मतलब कुछ और डेटा और चाहिए था हमें, यानी इसका उत्तर हो जाएगा ए फाइव। तो ए ऑप्शन जो है इसका सही उत्तर है। ठीक है, कुछ और सवाल देखते हैं। देखिए वर्ग का क्षेत्रफल क्या है ये हमें ज्ञात करना है। अब देखिए हमें दिया था वर्ग का जो परिमाप है वो था बीस सेंटीमीटर और वर्ग की जो भुजा थी वो थी पांच सेंटीमीटर। एक बात हमें पता है कि वर्ग का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल जो होता है ये होता है भाई भुजा का, भुजा का वर्ग होता है। तो अगर हमें कहीं से भुजा पता चल जाए तो हम वर्ग का क्षेत्रफल तो निकाल ही पड़ सकते हैं। और परिमाप दे दिया मतलब चार गुने भुजा, चार गुने भुजा हमें दे दिया, तो क्या आप भुजा नहीं निकाल पाएंगे? बिल्कुल निकाल पाएंगे। यानी कथन एक तो अपने आप में पर्याप्त हो गया इस, इस वर्ग का क्षेत्रफल निकालने के लिए, और कथन दो में तो डायरेक्ट भुजा दे दिया, तो कथन दो भी अपने आप में पर्याप्त हो गया। तो कथन एक भी अपने आप में पर्याप्त है और कथन दो भी अपने आप में पर्याप्त है, तो आप इसमें ए फोर मार्क करेंगे, ए फोर दोनों के दोनों अपने आप में पर्याप्त है, तो इसमें से कोई भी नहीं उत्तर हो जाएगा, क्योंकि ये A one, A two, A three, A four, A five नहीं है, ए फोर इसका उत्तर है। ठीक, आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। तो इकतीस नंबर का सवाल आपके सामने, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। किसी परीक्षा में पास होने के लिए न्यूनतम प्रतिशत क्या है हमें निकालना है। अब पहला कथन पढ़िए, सुनील ने परीक्षा में पच्चीस प्रतिशत अंक मिले थे और सुधीर को दो सौ अंक मिले थे, जो कि सुनील के अंकों से चालीस अधिक था।
तो यहां पर तो पास होने की बात ही नहीं की गई, तो हम ये कैसे बता सकते हैं कि पास होने का कितना न्यूनतम होगा? तो ये तो हमारा पहला वाला जो है कथन पर्याप्त नहीं है। कथन दूसरा जो है, सुनील को उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक जो था वो चौसठ अंक कम मिले थे। यानी कि देखिए अंकों की ये बात कर रहा है, तो अंकों में सुनील को जो अंक मिले थे वो अंक जो थे न्यूनतम अंक जो पास होने थे उससे चौसठ कम थे। तो ये तो अंकों की बात कर रहा है, यहाँ पर केवल कथन दो, केवल कथन दो से हम प्रतिशत के बारे में कैसे बताएं? या तो आपको कुल अंक बताना था कि कुल अंक कितने थे, वहां से हम प्रतिशत बता देते, लेकिन कुल अंक की बात ही नहीं कर रहे। अगर हम इन दोनों को मिला देते हैं तो एक बात हमें पता चल गया कि सुनील को 25% अंक मिले थे। पहली बात हमें पता चल गई सुनील को 25% अंक मिले थे। प्लस अगर हम ये बोल रहे हैं कि उसको पास जो अंक थे, पास अंक जो थे, उस पास अंक में चौसठ कम मिले थे, मतलब इस 25% में चौसठ अंक हम जोड़ेंगे। क्या करेंगे? चौसठ अंक यदि हम जोड़ेंगे तो पास जो होगा पास अंक के बराबर होगा। और आगे का जो इंफॉर्मेशन हमें कथन वन में मिला था वो था कि ये 25% अंक मिले और सुधीर को 200 अंक मिले जो कि सुनील के अंक से 40 अधिक है। तो ये जो सुनील का अंक जो है 25%, वो सुधीर के अंक से, अंक जो था वो 200 था और वो सुनील के अंक से 40 अधिक था। लेकिन यहां पर हमें पास के बारे में दूसरा कोई इंफॉर्मेशन परसेंटेज में नहीं दिया गया, केवल केवल एक ही वैल्यू दिया था। मतलब यहां से भी हम परसेंटेज दोनों मिलाने के बाद भी नहीं बता पाएंगे, मतलब जो है ए फाइव इसका सही उत्तर होगा, तो इनमें से कोई नहीं उत्तर होगा। बात समझ में आई कि नहीं आई? यहाँ पे देखिए सुनील के अंक के बारे में बोला कि उसको 200 मिले थे, जो कि सुधीर को जो मिला था वो 200 मिला था, जो कि सुनील से 40 अधिक था। तो हमें ये थोड़ी बताया गया कि सुधीर पास हुआ कि नहीं हुआ, हमें तो बस ये बोल दिया कि सुधीर को 200 अंक मिले और वो 40 ज्यादा थे। हमको कम से कम दो इंफॉर्मेशन देना चाहिए था परसेंटेज और अंक में, जो कि यहाँ पर है ना। हमें कुल अंक दिया गया तो हम ये 60 अंक बराबर कितना प्रतिशत है ये भी नहीं निकाल पा रहे, तो पास अंक का प्रतिशत जो है वो हम नहीं बता सकते। तो ए फाइव होगा कि हमें कुछ और भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन देना चाहिए था, सूचना देनी चाहिए थी, तब जाके हम यहाँ पर इसको निकाल पाते। ठीक, तो बत्तीसवें नंबर का सवाल यहाँ आ चुका है, इसको सॉल्व करते हैं। कार की गति कितनी है? देखिए हमें पता है कि गति क्या होती है, समय एवं दूरी वाले वीडियो में हमने देखा था कि दूरी बटे समय अगर हमें पता चल गई तो हम यहां से गति निकाल सकते हैं। तो अगर हम देखते हैं कार 100 किलोमीटर जाती की दूरी जाती है ढाई घंटे में, तो यहां पर हमें दूरी भी बता दिया और साथ में समय भी बता दिया, तो गति, गति तो हम बता ही सकते हैं। यानी कथन एक जो है अपने आप में पर्याप्त है इस कार की गति बताने में। कार द्वारा तय की गई कुल गति यात्रा का जो मार्ग है ये कितना है, 120 किलोमीटर। तो अगर यहां पर, यहां पर यह बता रहा है कि कुल मार्ग यानी कि कुल दूरी 120 किलोमीटर है, तो इससे हम गति थोड़ी बता पाएंगे। यानी कथन एक तो अपने आप में पर्याप्त है, लेकिन कथन दो अपने आप में पर्याप्त नहीं है। तो हम यहां पर ए वन मारेंगे, ठीक।
इसका उत्तर क्या होगा? ए वन कि कथन एक अपने आप में पर्याप्त है, कथन दो, दो जो है अपने आप में पर्याप्त नहीं है। तो इस वीडियो का आखिरी सवाल यहाँ पर देख रहे हैं 33। देखिए यहाँ पर कितना दिया हुआ है, कितने दिनों में चार आदमी काम को पूरा करेंगे। अब देखिए यहाँ पर पहला वाला जो सवाल है, यहाँ पे बोला था कि दो आदमी और तीन महिलाएं एक काम को जो है आठ दिनों में पूरा करते हैं। तो देखिए यहाँ पर दो आदमी हैं और तीन महिलाएं इस कार्य को आठ दिनों में पूरा कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक एक आदमी की कार्यकुशलता के बारे में नहीं पता चल रहा है, तो इसलिए हम यहाँ से इसको नहीं बता सकते। लेकिन दूसरे कथन में यह बताया गया कि छह आदमी इस कार्य को पांच दिन में करते हैं, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं हमें कार्य कुशलता पता चल गई कि एक आदमी यहाँ पर जो है कितने समय में पूरा करेंगे ये हम निकाल सकते हैं। तो चार आदमी कितने दिन लगेंगे ये भी हम निकाल सकते हैं। तो कहीं ना कहीं जो है कथन दो अपने आप में पूर्ण तरीके से आप यहाँ पर बता सकते हैं, लेकिन कथन एक से आप यहाँ पर नहीं बता सकते। तो उत्तर क्या हो जाएगा इसका? ए टू, यानी कि तैंतीसवें सवाल का जो उत्तर है वो है थर्टी थ्री। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। चलिए इस वीडियो को यहां पर हम स्टॉप करते हैं। तो FTR-3.0 के गणितीय योग्यता के चौथे भाग में हमने देखा सारणी, पाई चार्ट, दंड आरेख, रेखा चित्र और आंकड़े पर्याप्तता के ऊपर हमने सवाल देखे। तो यहां पर हमने केवल सवाल ही नहीं, उसके पीछे का जो सूत्र है, कॉन्सेप्ट भी हमने समझा। आशा करता हूं कि आपका अच्छा खासा प्रिपरेशन हो, हुआ होगा और ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन सभी टॉपिक्स में से अगर सवाल आते हैं तो डायरेक्ट पांच के पांच सवाल आते हैं इकट्ठा। तो ये जो वीडियो था कहीं ना कहीं आपके प्रिपरेशन को एक नए स्तर पर जरूर लेकर गया होगा और आशा करता हूं कि सीसैट में इसको, इससे आपको काफी लाभ मिलेगा। इस वीडियो को यहीं पे रोकते हैं, मिलेंगे कल, अ, पांचवें भाग में कुछ नए विषयों के साथ। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए कंपटीशन Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।